हेलो एवरीवन, ये है वीडियोस वर्ल्ड चैनल। आज हम की वीडियो में हम जो आपने कमेंट किए हैं उनका आंसर देंगे। तो चलिए देखते हैं अभी लेटेस्ट कमेंट किसका है। तो यहाँ पे देखिए, इसको मैग्नीफाई करते हैं। यहाँ पे ये एक यूट्यूब व्यूवर है। पहले तो सबसे पहले तो इनका thank you कि उन्होंने कमेंट किया, और इनका नाम है मेघानंद गुप्ता। और इन्होंने क्वेश्चन पूछा कि प्लेट डिफ्लेक्शन वैल्यू कैसे देखना है, प्लेट में डिफ्लेक्शन कितना है ये कैसे देखें हम। तो चलिए इनको रिप्लाई कर देते हैं।
The stock market is on fire right now.
Okay,
Now you know it and I know it too.
Add start हो गया। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, मैं एक बीम बनाता हूँ टेन मीटर्स का, ठीक है। इस बीम को मैंने सेलेक्ट किया और ट्रांसलेट किया जेड डायरेक्शन में फाइव मीटर लिंक। ये एक हमारे पास रेक्टेंगुलर शेप आ गई। फिर मैंने क्या किया, रेक्ट एक आपने प्लेट ली मैंने और प्लेट से एक प्लेट बना दी, इसके ऊपर रेक्टेंगुलर प्लेट मिल गई। अब क्या किया हमने, नोट कर्सर से ये सारे नोट बीम सेलेक्ट किए, बीम कर्सर से डिलीट कर दिए। डिलीट करने के बाद अब हमारे पास बची है केवल प्लेट। अगर रेंडर व्यू में आप देखोगे तो केवल प्लेट है। अब क्या करते हैं, सपोर्ट लगा देते हैं। तो फिक्स सपोर्ट लगा देते हैं इसके इधर चारों जॉइंट पे, ठीक है। चारों जॉइंट पे फिक्स सपोर्ट लगा दिए हमने। अब इसकी प्रॉपर्टी थिकनेस दे देते हैं, इसको थिकनेस दे देते हैं हंड्रेड एम एम। इसके बाद हम एक लोड लगा देते हैं। हमारा एम है इस वीडियो में ये पता करना कि हम एक प्लेट में डिफ्लेक्शन कैसे चेक करें। सेल्फ वेट माइनस वन का मतलब एक्चुअल वैल्यू मैं यहाँ पे फाइव कर देता हूँ, जो थोड़ा ज़्यादा डिफ्लेक्शन आए। ऐड असाइन टू व्यू, और यहाँ से हम प्रिंट ऑल करने के बाद एनालाइज कर देते हैं। One error, property is not given, thickness assign, now again analyse, okay done. तो हमने क्या किया, एक प्लेट बनाई, प्लेट को सेल्फ वेट दिया, चार सपोर्ट लगाया। अब इस प्लेट में सेल्फ वेट की वजह से डिफ्लेक्शन कितना आ रहा है हमें ये चेक करना है। अगर मैं आपको बताऊं एक चीज़ कि डिफ्लेक्शन ग्रेविटी की वजह से कुछ इस तरह से आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे फिक्स सपोर्ट है तो यहाँ पे डिफ्लेक्शन ज़ीरो होगा, सेंटर में ज़्यादा होगा डिफ्लेक्शन। तो हमें डिफ्लेक्शन चेक करना है, हमें डिफ्लेक्शन कैसे चेक करें।
तो अब देखते हैं कहाँ से देखते हैं, पोस्ट प्रोसेसिंग में जाते हैं और यहाँ पर देखते हैं तो डिफ्लेक्शन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, क्योंकि यहाँ पे जो डाटा है आपका केवल फोर नोड्स का डाटा है। यहाँ पे चार नोड्स का डाटा है, चार नोड्स पे आपके फिक्स सपोर्ट है, तो वहाँ पे तो किसी भी डायरेक्शन डिफ्लेक्शन नहीं होगा, ठीक है। तो अब डिफ्लेक्शन का हम पता करते हैं यहाँ से, तो यहाँ से ये जो ग्रीन लाइन बन रही है इसका मतलब यहाँ कुछ ना कुछ डिफ्लेक्शन तो है, पर कितना डिफ्लेक्शन ये हमें पता नहीं चल रहा है वैल्यू, क्योंकि हमारे पास रिजल्ट में व्यू वैल्यू जो करते हैं केवल नोट्स का दिखाता है। वाई डायरेक्शन में अगर हम देखें तो नोट्स का दिखाएगा, क्योंकि जीरो डिफ्लेक्शन है तो जीरो रहेगा। अब हमें प्लेट का कैसे पता चले, देखिए इस तरह से हमें प्लेट में पता नहीं चल पाएगा, हम स्ट्रेसेस चेक करते हैं। अच्छा, यहाँ पे प्लेट का बटन है, यहाँ पे स्ट्रेस चेक करते हैं मैक्सिमम एब्सोल्यूट, तो उसका भी एक ही कलर आ रहा है रेड। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए है कि जब भी हम किसी सॉफ्टवेयर में एक प्लेट एलिमेंट को एनालाइज करते हैं, डिज़ाइन करते हैं, तो वहाँ पे हमें फाइनाइट एलिमेंट मेथड यूज़ करना होता है, एफ ई एम, यानी कि इस प्लेट को छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करना है। उसके बाद ही हम पता कर पाएंगे कि कहाँ पे स्ट्रेस ज़्यादा है, कहाँ पे कम स्ट्रेस है। क्योंकि अभी इस प्लेट का नंबर क्या है, एक। अगर मान लीजिए यहाँ पर स्ट्रेस ज़्यादा है तो आप कैसे कहोगे कौन सी प्लेट में स्ट्रेस ज़्यादा है? इस पूरी प्लेट का नंबर तो वन है, कैसे डिफाइन करोगे पोजीशन, है ना। तो हमें क्या करना है, इस प्लेट को छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर देना है, जिसको हम बोलते हैं staad Pro मैसिंग। तो हमने क्या किया, राइट क्लिक किया इस पर और जनरेट प्लेट मैश। दो तरह की मैसिंग है, ट्रायंगुलर, पॉलीगोनल मतलब ट्रायंगुलर शेप में, क्वाड्रिलेटरल यानी कि स्क्वायर शेप में। ओके किया, ये टेन टेन डिवीजन मतलब टेन पार्ट्स में इस डायरेक्शन में करेगा, टेन पार्ट्स में इस डायरेक्शन में, ठीक है। ओके यस, ये कर दिया इसने मैश। मैश करने के बाद आपको एक चीज़ देखनी है, जो सेल्फ वेट आपने दिया था लोड, वो दोबारा से देना होगा। क्यों? क्योंकि वो सेल्फ वेट जो असाइन है प्लेट नंबर वन को है। यहाँ पे अब काफ़ी सारी प्लेट हो चुकी हैं असाइन। अब एनालाइज करते हैं हम। Then अब जरा स्ट्रेसेस चेक करें पहले, डिफ्लेक्शन बाद में देखते हैं। स्ट्रेसेस, अब ये एक चीज़ और आप देखिए, डिफ्लेक्शन पे डिफ्लेक्शन प्रोफाइल अब आप इसको दिखाई दे रही होगी आपको, पहले नहीं दिखाई दे रही थी, है ना। और अब स्ट्रेसेस चेक करते हैं हम, तो अब स्ट्रेसेस भी देखिए यहाँ पे, क्योंकि स्ट्रेस ज़्यादा होगी फिक्स सपोर्ट पे, सेंटर में कम होगी जहाँ डिफ्लेक्शन ज़्यादा है। तो अब स्ट्रेसेस हमें पता चल रही हैं और डिफ्लेक्शन भी अब हमें पता चल रहा है प्रोफाइल। और अगर हम सेलेक्ट कर लें सारे जॉइंट्स और हम जाएं रिजल्ट व्यू वैल्यू और इसमें नोड रिजल्ट ग्लोबल वाई, तो हमारे पास सारे डिफ्लेक्शन भी आ जाएंगे। देखिए staad Pro में ये नहीं बताएगा कि प्लेट कितनी डिफ्लेक्ट हो रही है, उस प्लेट के चार नोड्स हैं, जैसे ये प्लेट है ये वाली प्लेट, इसके चार नोड है, चारों नोड जितने डिफ्लेक्शन हो रही उतनी आपके प्लेट डिफ्लेक्शन हो रही है। तो इस तरह से हम प्लेट डिफ्लेक्शन निकाल सकते हैं, ठीक है। जब भी हम प्लेट एलिमेंट का कुछ भी बनाएंगे स्ट्रक्चर, उसको मैच जरूर करेंगे, तभी हम बता पाएंगे। अब देखिए हम बता सकते हैं कि प्लेट नंबर 105 पर स्ट्रेसेस कितनी है कलर के अकॉर्डिंग, या फिर आप यहाँ देख सकते हो 105 पर ये स्ट्रेसेस, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो और आप भी का भी कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट कीजिए, मैं उसके ऊपर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। Thank you.